ये हैं दोस्तों दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स, रेडमी का 13C 5G जो कि आपको काफ़ी कमाल का मिल जाता है ग्यारह हज़ार का, और दूसरी तरफ है सैमसंग का लेटेस्ट Galaxy F15 5G जो दोस्तों लॉन्च हुआ है तेरह हज़ार का। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको Redmi 13C लेना चाहिए ग्यारह हज़ार में या दो हज़ार बजट बढ़ा के सैमसंग खरीदना चाहिए जो कि सैमसंग का लेटेस्ट है। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुँचती रहें। तो दोस्तों जल्दी से मैं आपको दिखाता हूँ 13C के साथ आपको क्या क्या मिलता है रेडमी के। अगर आप ग्यारह हज़ार इस पर खर्च करते हैं तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है। इसके बाद एक मिनी बॉक्स के अंदर जो एक सिम इजेक्टर टूल दिया गया है। इसके बाद अंदर की तरफ कुछ यूज़र मैनुअल मिलते हैं, टाइप सी केबल दी गई है और दोस्तों कवर तो नहीं है इसके बॉक्स में, केबल की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में एक चार्जर जो कि एक सिंपल दस वाट का ही चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट तो नहीं मिलता, सिंपल टेन वाट का ही मिलता है। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं अगर आप Redmi 13C 5G खरीदते हैं। देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स सही है, बस ठीक ठाक है। चार्जर फास्ट होना चाहिए था और कवर भी होता बॉक्स में तो काफ़ी बढ़िया रहता। चलिए अब देखते हैं अगर आप अपना बजट 2000 बढ़ा लेते हैं तो सैमसंग के साथ आपको क्या क्या मिलता है Galaxy F15 के साथ। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं Galaxy F15 को, सबसे पहले आपको जो एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें अंदर की तरफ जो एक सिम इजेक्टर टूल पीछे की तरफ लगा हुआ है और इसके अंदर की तरफ कुछ यूज़र मैनुअल और एक जो है type C to type C cable दी गई है। तो केबल इसके साथ भी मिल जाती है, बाकी इसके अलावा और कुछ नहीं है। फ़ोन तो है लेकिन जो है फ़ोन के अलावा और कुछ नहीं मिलता, ना कवर है ना चार्जर है। तो ये चीज़ आपको जो है थोड़ी अजीब ही मिल जाती है। ज़्यादा पैसे खर्च करने के बाद आपको चार्जर जो है बॉक्स में नहीं मिलता जो कि होना चाहिए था। तो इस चीज़ में कम से कम रेडमी ज़्यादा अच्छा है क्योंकि कम से कम चार्जर है तो सही, भले ही स्लो है, अलग से नहीं खरीदना पड़ेगा। बात करें दोस्तों डिज़ाइन के बारे में तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है काफ़ी ग्लॉसी मिल जाता है, लाइट की रिफ्लेक्शन दोनों के अंदर बहुत बढ़िया मिलती है। कंप्लीट डिज़ाइन दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ दोनों का किस तरीके का आपको पैटर्न देखने को मिलता है। तो सबसे पहले 13C का दोस्तों आप कलर देखिए, इसके अंदर आपको जो है थोड़ा सा इफेक्ट्स देखने को मिलता है, शाइनिंग टाइप का, इस तरीके से लाइनिंग इफेक्ट्स दिए गए हैं और चमकीले टाइप की जो है देखने को मिलती हैं। दो कैमरे इस तरीके के डिज़ाइन में दिए गए हैं दोस्तों और प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है तो स्क्रैचेस वगैरह जल्दी आ सकते हैं। ग्लॉसी पैटर्न है, मैट फिनिश में नहीं है। और इसी तरीके का डिज़ाइन जो है, इसी तरीके की क्वालिटी आपको सैमसंग में मिल जाती है। बस इसका कलर जो है पर्पल टाइप का है और इसका जो बैक पैनल है वो साइड से कर्व है, तो यहाँ पर आपको इस तरीके का पैटर्न देखने को मिलता है। लाइट की रिफ्लेक्शन इसमें और भी बढ़िया देखने को मिलती है, थोड़ा कलर वगैरह इसका और भी ज़्यादा बढ़िया है। तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना दोस्तों, डिज़ाइन की क्वालिटी वो एक जैसी टाइप की मिलती है। स्क्रैचेस वगैरह, फिंगरप्रिंट्स वगैरह दोनों पे आ सकते हैं। सैमसंग पे थोड़े और ज़्यादा चमकते हैं इसके कलर की वजह से, बाकी आप इसको दूसरे कलर में भी देख सकते हैं। बाकी दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है ना मतलब डिज़ाइन की क्वालिटी वही सबसे इंपॉर्टेंट है, वो सेम ही मिल जाती है। फिर भी अगर एक चूज़ करना है इन दोनों में तो सैमसंग वैसे देखने में ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इसका जो कलर है मुझे पर्सनली ज़्यादा अच्छा लगा पर्पल टाइप का। आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की क्वालिटी इन दोनों के अंदर आपको कैसे मिलती है और कलर्स वगैरह डिस्प्ले के अंदर कैसे दिए गए हैं। वैसे दोस्तों इन दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिलती है, लेकिन Redmi 13C 5G की डिस्प्ले थोड़ी सी और बड़ी है वैसे दोनों के अंदर आपको जो दोस्तों रेडमी के अंदर मिलती है I P S H D plus display और सैमसंग के अंदर आपको मिल जाती है दोस्तों सुपर एमोलेड डिस्प्ले। तो इस चीज़ का बहुत बड़ा फ़र्क है। सैमसंग के अंदर आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी और भी ज़्यादा कमाल की मिलती है, लेकिन रियल लाइफ में देखते हैं इन दोनों फ़ोन्स में आपको कितना फ़र्क मिलता है। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों यूज़र इंटरफेस इस तरीके से दिया गया है। सेटअप कर लिया मैंने दोनों को। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी दोनों के अंदर। तो ये चीज़ आपको दोनों में अच्छी मिलती है, लेकिन सैमसंग का यूज़र इंटरफेस और भी बढ़िया है। इसके अंदर आपको सैमसंग का वन you आई दिया गया है, तो यूज़र इंटरफेस इसका और भी ज़्यादा कमाल का है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले में रिफ्रेश रेट किसमें ज़्यादा है किसमें कम है वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए चलते हैं दोनों के अंदर सेटिंग्स में। तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको दोस्तों डिस्प्ले में जो रिफ्रेश रेट मिलता है ना सेम ही मिल जाता है नाइन्टी हर्ट्ज़ का। तो स्मूथनेस जो है दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया और एक जैसे टाइप की देखने को मिल जाती है। फिर भी जो इन दोनों फ़ोन्स में एक्सपीरियंस है यूज़ करने का वो सैमसंग का ही ज़्यादा अच्छा है, वन you आई ज़्यादा बेटर है दोस्तों। मी यू आई से मुझे पर्सनली ये ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है। वैसे ज़्यादा बेटर सैमसंग ही अंदर यूज़र इंटरफेस को लेकर। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखाता हूँ दोनों की। तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको नॉच वाला तो डिज़ाइन मिलता है, पंच होल कैमरा वाला डिज़ाइन दोनों में से किसी में भी नहीं दिया गया। और दोस्तों जो एजिस बेजल्स मिलते हैं वो वैसे रेडमी के डिस्प्ले के थोड़े से कम है। थर्टीन सी के अंदर आपको जो है थोड़ा सा डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा बेटर मिल जाता है। बाकी अगर आप बात करें डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर तो वो चीज़ का दोस्तों कोई भी कंपटीशन नहीं है। सैमसंग के जो मतलब आपको डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर दोस्तों सैमसंग गैलेक्सी F15 ज़्यादा अच्छा है। इसके अंदर आपको जो डिज़ाइन तो थोड़ा नॉर्मल मिलता है, साइज़ तो थोड़ा छोटा है, एजिस बेजल्स थोड़े बड़े हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट है सबसे मेन चीज़ डिस्प्ले के कलर्स, ब्राइटनेस, वो चीज़ आपको सैमसंग के अंदर ही ज़्यादा अच्छी दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर दोस्तों गैलेक्सी F15 ज़्यादा बढ़िया है Redmi 13C 5G से। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों फ़ोन्स को आपको यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों के अंदर आप जो है ना दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं, तो फाइव जी फ़ोन है दोनों, तो ये चीज़ दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों के अंदर। रेडमी में हेडफोन जैक ऊपर की तरफ है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में साइड में है पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो सैमसंग में ऊपर की तरफ नॉइस कैंसिलेशन माइक भी दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो रैम और स्टोरेज मिलती है उसके बारे में बात करें तो दोनों फ़ोन्स में आपको दी गई है चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस G B storage, four G B RAM मिल जाती है दोनों के अंदर, one twenty eight G B storage है। तो ये चीज़ आपको दोनों में एक जैसी दी गई है, इस चीज़ को लेकर आपको बिल्कुल भी फ़र्क देखने को नहीं मिलता। तो रैम और स्टोरेज को लेकर दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको बिल्कुल एक जैसे टाइप के मिल जाते हैं। रेडमी थोड़ा और ज़्यादा अच्छा है क्योंकि प्राइस इसका कम है। एंड्रॉइड का थर्टीन वर्जन आपको रेडमी के थर्टीन सी में मिलता है, लेकिन एंड्रॉइड का लेटेस्ट फोर्टीन वर्जन आपको दिया गया है सैमसंग में। तो ये चीज़ आपको गैलेक्सी F15 के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया मिलती है दोस्तों, लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉइड का मिल जाता है इसके अंदर। चलिए दोनों फ़ोन्स को एक साथ रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया है। वैसे दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है ना वो सेम ही मिलता है, जो आपको गैलेक्सी F15 के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का Dimensity sixty one hundred plus processor, यही प्रोसेसर आपको रेडमी के थर्टीन सी में मिल जाता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी वन हंड्रेड प्लस। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर जो है ना एक जैसे टाइप के देखने को मिलती है। बाकी दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा, नॉर्मल टाइप के आप यूज़र हैं, थोड़ा बहुत गेमिंग करनी है तो दोनों में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। सैमसंग के अंदर भी आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, रेडमी के अंदर भी। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया मिलती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो सैमसंग में बैटरी है छः हज़ार एम एच की और रेडमी थर्टीन सी में बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की।
बैटरी बैकअप दोनों में आराम से एक दिन का मिल जाएगा, लेकिन सैमसंग में और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा। बैटरी इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छी दी गई है, बस चार्जर आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा, या फिर घर में थोड़ी सी भाई बहन से लड़ाई हो गई तो भी आपका जो है काम चल सकता है। अगर आप लड़ाई में जीत गए तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है, वरना सात सौ, आठ सौ रुपये, हज़ार रुपये का चार्जर आपको अलग से लेना पड़ेगा इसके लिए। बाकी दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है रीस्टार्ट टेस्ट में आप देख सकते हैं सैमसंग ही विनर रहा। एप्लीकेशंस भी ज़्यादा जल्दी लोड हो चुकी हैं। कुछ एप्लीकेशंस मैं आपको दोनों के अंदर ओपन करके दिखा देता हूँ। तो स्पीड वगैरह जो है दोनों में अच्छी मिलती है, लेकिन सैमसंग और ज़्यादा बेटर से परफॉर्म करता है। तो इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों दोनों का सीन। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है कैमरे की परफॉर्मेंस किसमें ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है उसके बारे में बात करें तो दोनों के अंदर आपको बैक साइड पर मेन कैमरा दिया गया है दोस्तों फिफ्टी एमपी। नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, क्वालिटी जो है दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स में किसमें ज़्यादा अच्छी मिलती है उसके बारे में बात करें तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो दोस्तों कैमरा ज़्यादा बढ़िया दिया गया है वो सैमसंग का है। राइट साइड पर आप देख सकते हैं इसके कलर्स वगैरह और ज़्यादा बेटर लग रहे हैं, डिटेल्स वगैरह भी काफ़ी अच्छी हैं। तो इन दोनों फ़ोन्स में दोस्तों कैमरा जो है ज़्यादा अच्छा है सैमसंग का ही। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको जो है मतलब रेडमी पे ज़्यादा भरोसा, आपका बजट जो है ग्यारह हज़ार तक का ही है, आप उससे ऊपर नहीं बढ़ सकते हो, आप 13C 5G ले सकते हैं। अच्छा फ़ोन है, सारे Features सही है इसके अंदर क्वालिटी वाइज। लेकिन सैमसंग के अंदर जो है ना Redmi 13C 5G से क्वालिटी वाइज Features और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। एक तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले ज़्यादा क्वालिटी में ज़्यादा अच्छी दी गई है, दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, तीसरा इसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है, चौथा इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और पाँचवा इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिलती है। छठी खूबी ये भी है इसका यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखा जाए तो क्वालिटी में इन दोनों के कंपैरिजन में Galaxy F15 ही ज़्यादा बढ़िया है। आपको दोस्तों फिर भी दोनों में जो है कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुँचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। अगर आपको इन दोनों में से किसी का भी कंपेरिजन देखना है किसी और अपने पसंद के फ़ोन के साथ तो कमेंट में बता दिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो लाने की। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।